स्पांग्रेस वेरिश और समाजवादि कारटी एक और एक ज़ी वह ह तब से डिली और लखनव में आपस में तकरा रहा है कि जब से कांग्रेस और समाजवादी एक और एक ज़ी वह हैं है कि तब सब्सक्राइब जो कहने वाले डबल इंजिन वाले डबल इंजिन बिल्ली और लखनों का इंजिन आपस में टकरा रहा है और यह जीरे होने जीरे होने अभी तक तो मैं यह सुच्छा था कि अश्टी सीट में एक में लगाई है क्यूटों में लेकिन अब तो यह लग रहा है कि भीजेटी का अस्टी में अस्टी का सफाया होने जा रहा है यह जो दिल्ली वाले हैं कई बार कहते हैं शैजादे और शैजादे इस बार शैजादे शैवी देंगे और मात भी देने जा रहे हैं भाते जंता पार्टी के लोगों को याद है आपको इन्होंने कितने वादे किये थे हम से और आप से कहा कि किसानों की आयदे बुनी हो जाएगी बताओ हमारे परताबवर के किसान भाईयों किसी भी किसान की गाओं मे रहने वाले नाजवान उनके परिवार की जो खेती वारी से जुड़े हैं किसी की आयदे बुनी नहीं होई और आयदे बुनी तो दूर इन्होंने मेंगाई बना करके लागत बना दी और लागतान लागत बढ़ती चली जा रही है चाहे वे बीजा लो पैटो हो खालो और चाहे की ना सक दवाईया हो यहां तब जब किसान तो बीजेपी खरीदने के लिए जाना पड़ा बजार में तो इन बीजेपी वालों ने नेनो यूरिया जबरुस्ती खरिदबादी नेनो यूरिया खरिदबादी जो लोग जानकार होंगे वो जानते होंगे जिस तरीके से उद्द्योपती भारत छोड़के चले गए थे इसी तरीके से नेनो यूरिया वाले भी भारत छोड़के चले गए हैं और दिल्ली वालों ने पे दिल्ली से अपना सामान आमान बांद लिया है और ये साफ छट में साथ में वाले चुनाव में आ गए है वो जानते हैं अब दिल्ली में कुछ बचने वाला नहीं है बदलार की हवाद चल रही है इसलिए स्टाफ स्थामान बांद लिया है और जो जनता को ढोका दिये थे इस बार जनता भी उसे हिसाफ किताब करने जा रही है अपने बोड से जहां इन्होंने किसानों को ढोका दिया था वही हमारे नौजवान जानते होंगे कि कोई भी इस सरकार में परिच्चा हुई हर परिच्चा का पेपर लीग हो गया और जब नौजवान घर लोटा तो उसे पता लगा कि परिच्चा रद्ड हो गई है और केवल रद्ड नहीं हुई है लगातार इस सरकार ने जान बुझ करके पेपर लीग कराए और सरकार ने इसलिए पेपर लिक कराए जिससे नौजवानों को नौखनी न देनी पर जाए रोजगार न देना पर जाए मैंने कई मौकवार को स्थिर कहता हूँ कि जो नौजवानों की परिछा रद भी है उससे लगबख साथ लाग बच्चे नौकरी से दूर हो गए और अगर नौकरी से साथ लाग बच्चे दूर हुए है उनके माबाप को जोड़ दें तो एक परिवार तीन लोग नाराज है सरकार से और अगर हम तीन का गुरा साथ लाग से कर दें तो एक करोड अस्ती लाग होते हैं और यही एक और असी लाग अगर असी लोग समाँ से भाग देंगे तो हर लोग समा में भाग दिये जंता पार्टी का दो लाग पच्छिस हजार बूट कम हो गया जिसकी कोई भरपाई भाग जंता पार्टी नहीं कर सकती ना केबल ना केबल इनोंने नौकरियों से नौजमानों को दूर रखा बलकि नौजमान साथ ये हिसाब किताब लगाना एक तिहाई जीवन आपका इनोंने बरबाद कर दिया पिछले दस साल में नौकरी मिली न रोजगार मिला और यही नौजमान जो अपनी फ़ाज की नौकरी के लिए टयारी करता था सड़क पे दोड़ता था खेतों में गवों में जहां जगे बना करके अपनी तैरी करता था सवाज में जाकर के सम्मान की नौकरी करना चाता था लेकिन इन बीजेपी वालों ने सवाज की नौकरी भी आदी अधूरी कर दी मैं अब ये नौजमानों से कहके जा रहा हूँ ये जो स्पॉश की आदी अदूरी नौक्री की है हम समाजवादी लोग इंडिया गड़ बंदन के लोग कभी स्वीकार नहीं कर सकते हैं सरकार बनेगी सरकार में जो नौक्रिया खाली है तीस लाख वो नौक्रिया तो भरी जाएंगी नौजमानों को नौक्री दी जाएंगी साथी साथ जो स्पॉश की आदी अदूरी नौक्री है अगनी वील को हमेशा हमेशा के लिए खटन कर दिया जाएगा मैं अपने खाकी बर्दी पहने वे भाईयों को जब देखता हूँ तो मुझे याद आता है कि जब बीजे पी फॉश की नौक्री चार साल की कर सकती है तो अगर यह सत्ता में आगए तो हमारे खाकी बर्दी पहनने वालों की भी नौक्री तीन साल की कर देंगे इसलिए हम इने भी साथान करने आए हैं अभी तो फॉश की नौक्री हुई है चार साल की यह बीजे पी वाले दुबारा आ गए तो इनकी खाकी बर्दी पहनने वालों की भी नौक्री तीन साल की जाएगी यह हमारे पतकार साथी पूशते हैं यह कैसे संबब है तर देंनें साथी हवाई अड्डे बेजिये हैं की लेजिये रेलवेस पी नहीं बेजिए चीनें बेजिये हाई जो सत्तक画ी है वे वो बेजिये कैं नहीं परदिये और फ़रकारी बिभागों में वांड़ exciting कर दी कर दूर आ .. अगनी भी लागू कर सकते हैं नोड बंडी लागू कर सकते हैं तो ये भी लागू हो जाएगी इसलिए भारती जंता पार्टी से मैं आपको भी साफ़धन करने आया हूँ